आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप दिल खोल के फोन को लीजिए या फिर कंफ्यूजन में लीजिए कि हाँ अगर फोन को लूँ तो पैसा बर्बाद जा सकता है या फिर पैसा वसूल भी हो सकता है। और भी दो ऑप्शन है, या तो आप Biased review देखिए जहां पे कि फोन को ऑलरेडी दिखाया जाता है और ब्रांड्स ने भेजा है, या फिर आप एक अनबायस्ड वीडियो देखिए जहां पर कि फोन नहीं है लेकिन बहुत सारा रिसर्च करने के बाद आपको एक सही डिसीजन आपके दिमाग में एक क्लैरिफिकेशन ला कर देगा। Let's find out and let's जज कि ये वाला स्मार्टफोन लेना सही होगा या फिर गलत। Let's find out. Lava Storm 5G price के हिसाब से जो भी स्पेक्स दिया गया है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा फिट खाता है और आपने बाकी सारे वीडियोस देखकर ये दिमाग में बिठाया है कि हाँ मुझे ये वाला फ़ोन लेना है और बहुत ज़्यादा सही है प्राइस के हिसाब से। लेकिन जो भी वीडियोस आप लोगों ने देखकर ये डिसीजन ली है ना, वो सारे के सारे वीडियोस बायस्ड है। देखिए वीडियो खराब नहीं है, लेकिन कुछ हिडन डिटेल्स होता है जो कि वो लोग आपके साथ शेयर कभी भी नहीं करेंगे और रीजन क्या है आपको पता है, ठीक है। तो जो इनर डिटेल्स है ना मैं आपको बताने वाला हूं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो आपको मैं स्पेक्स बता सकता हूं, जैसे कि मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 आपको प्रोसेसर मिलेगा और साथ ही साथ 6.78 इंचेस की डिस्प्ले है। अगर मैं भी बताता हूं तो वीडियो लंबा हो जाएगा। देखो यूट्यूब में आप लोग जो है ना मैक्सिमम 1440p पर आप वीडियो को प्ले कर सकते हो। जनरली क्या होता है कि इस प्राइस में आप 2160p तक वीडियो को प्ले कर सकते हो यूट्यूब में, लेकिन ये वाला स्मार्टफोन आपको नहीं देगा, जो कि शायद आपको नहीं पता था, ठीक है। एंड सेकेंडली बात करें तो ये जो है ना आपको एचडीआर वीडियो देखने के लिए नहीं मिलेगा। जब भी आप हाई रेजोल्यूशन वीडियो को देखना चाहोगे यूट्यूब में तो एचडीआर आप इनेबल नहीं कर पाओगे। I mean YouTube में एचडीआर वीडियो को आप प्ले नहीं कर सकते हो। Second thing is camera part, इसमें भी आपको बहुत सारी दिक्कत देखने के लिए मिलेगा। इसी प्राइस रेंज में जो भी बाकी सारे स्मार्टफोन्स है ना वहां पर ये इश्यूज नहीं है, शायद आपको नहीं पता। देखो सबसे पहले बात करता हूं जो रियर कैमरा से, दो आपको 50 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल की वाइड एंड अल्ट्रा वाइड देखने के लिए मिलेगा। देखो जो मेन कैमरा है ना वहां से आप जो आ, हमने 12 मेगापिक्सल से फोटो को खींचते हैं उसी प्राइस रेंज में आज से लगभग तीन चार साल पहले जो भी स्मार्टफोन्स आता था, ठीक है, ठीक उस टाइप की क्वालिटी आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर आप ये उम्मीद करते हो कि नहीं ये जो 50 मेगापिक्सल है मुझे really high quality photos provide करेगा, तो गाइस बिल्कुल भी नहीं। ये जो स्मार्टफोन है ना 50 मेगापिक्सल सिर्फ और सिर्फ आपको फोटो में दिखेगा। हाँ 50 मेगापिक्सल की रेशियो है फोटो की, लेकिन क्वालिटी यानी कि दिखने में वो फोटोज आपको उतना अच्छा नहीं लगेगा। अब यहाँ पर हिडन डिटेल्स की अगर बात करूं तो डायनेमिक रेंज एंड बात करें हम स्किन टोन की, तो यहाँ पर आपको दिक्कत देखने के लिए मिलेगा। जी हाँ, कम नहीं, डेफिनेटली बहुत ज्यादा देखने के लिए मिलेगा। अगर आप फोटोग्राफी करना चाहते हो, आई मीन आपके पास पैसा कम है और साथ ही साथ आपको फोटोग्राफी करना पसंद है, तो ये आपके दिमाग में आप बिठा लो कि हाँ ये वाला फोन मुझे अच्छा फोटोज निकल कर नहीं देगा। आप सॉफ्टवेयर की दिक्कत की अगर बात करें तो गैलरी एप्लीकेशन बहुत ही ज्यादा रोल प्ले करता है एक फोटो को एनहांस करने में। मतलब आपने जो फोटो खींचा है उसको एनहांस करने में मदद करता है गैलरी एप्लीकेशन उस डिवाइस की, ठीक है, सॉफ्टवेयर में जो दिया जाता है, लेकिन उसमें दिक्कत है, ठीक है। सेकेंडली अगर बात करें तो अल्ट्रा वाइड वैसे भी उस प्राइस रेंज में उतना अच्छा हमको नहीं मिलता है और एज एक्सपेक्टेड डिसेंट क्वालिटी के आपको देखने के लिए मिलेगा। एंड एक्स्ट्रा हिडन डिटेल्स की बात करूं तो जो स्किन टोन है ना उसमें भी बहुत ही ज्यादा दिक्कत है। बेसिकली गाइस जो फेयर स्किन है उसको थोड़ा सा रेडिश या फिर पिंकिश आपको निकल कर देगा, ठीक है। देखो मैंने बहुत ही ज़्यादा रिसर्च की है, अब लाइट को क्या हो गया, एनीवे तो रिसर्च करने के बाद ही आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और जो लोग ऑलरेडी रिव्यू की है इस phone की, वो तो भाई ब्रांड ने भेजा है तो वो अलग बात है, ठीक है। अब वीडियो रिकॉर्डिंग में भी आपको दिक्कत देखने के लिए मिलेगा। बेसिकली अगर मैं अपनी बात करूँ तो फोर के वीडियो मैं भी रिकॉर्ड करता हूँ नेचर की, ठीक है। तो ये वाला phone 4K video support नहीं करता है, आई मीन रिकॉर्ड नहीं कर पाता है, मैक्सिमम 2K वीडियो तक रिकॉर्ड कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं सेल्फी कैमरा की तो 16 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा है, जहां पर कि आपको इश्यूज वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा। आप आंख बंद करके इसको ट्रस्ट कर सकते हो। आई मीन सेल्फी कैमरा में कोई भी दिक्कत नहीं है। हाँ, अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे फोटोज ब्यूटीफाई करके नहीं देता है तो ये आपकी एक गलतफहमी है, क्योंकि भाई प्राइस तो देखना चाहिए, प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है इस स्मार्टफोन की, ठीक है। और कॉस्ट कटिंग तो भाई करना ही होगा, तो इसीलिए आपको ये जो है ना रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। एंड थर्ड थिंग की अगर बात करें तो सॉफ्टवेयर पार्ट, ये बहुत ही ज़्यादा मुझे पर्सनली अच्छा लगा, क्योंकि इसमें स्टॉक लाइक एंड्रॉयड है ना कि स्टॉक है, ठीक है। क्योंकि लावा ने इसमें मॉडिफिकेशंस डाला है, बहुत सारे फीचर्स को डाला है, तो ये इसीलिए स्टॉक लाइक है ना कि स्टॉक, प्योर स्टॉक नहीं है। लेकिन फिर भी जो यूआई है ना उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं किया गया है। सबसे पहली बात तो ये, इसमें आपको ब्लॉटवेयर देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर आप कस्टम रोम्स को यूज़ नहीं करते हो तो आपके लिए इस टाइप के स्मार्टफोन्स बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है, और अगर आप रिस्क फ्री रहना चाहते हो तो ज़रूर ये वाला phone लीजिए, ठीक है। एंड लास्टली परफॉर्मेंस या फिर डिजाइन वगैरह, इसमें कुछ भी इश्यूज नहीं है गाइस। जो मीडियाटेक डायमेंसिटी दिया गया है या फिर जो 5G bands है ना, वो एकदम परफेक्ट है प्राइस के हिसाब से। अभी हम डिसीजन लेते हैं, ठीक है। अभी लास्ट पार्ट आ चुका है। देखो प्राइस है इसकी थर्टीन थाउजेंड एंड फोर्टीन थाउजेंड, मतलब चेंज वगैरह होता रहता है, ठीक है। देखो प्राइस के हिसाब से क्या ये phone आ, मतलब हम ले सकते हैं या फिर नहीं, तो आंसर है सीधा सीधा येस, आप आंख बंद करके ले सकते हो, ना कि कंफ्यूजन में। वो इसीलिए गाइस क्योंकि देखो कैमरा जो पार्ट है ना वो डिपार्टमेंट आपको छोड़ देना चाहिए। हालांकि जो सॉफ्टवेयर पार्ट है, जो हार्डवेयर पार्ट है ना, उस हिसाब से phone की ड्यूरेबिलिटी यानी कि इस phone की लाइफ टाइम बहुत ही ज्यादा होने वाला है, क्योंकि हार्डवेयर पार्ट और सॉफ्टवेयर पार्ट बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज किया गया है। और सिक्स एन एम की प्रोसेसर होने की वजह से ये वाला phone हीट नहीं करेगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है विद स्टॉक एंड्रॉइड। तो बेसिकली गाइस ये वाला स्मार्टफोन आपको जरूर लेना चाहिए, आपको किसी भी तरह की कंफ्यूजन नहीं लेना है। अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे कैमरा पार्ट को देखना चाहिए तो बाकी सारे फोन्स में कैमरा पार्ट्स अच्छा है, लेकिन उसमें कॉस्ट कटिंग बहुत ही ज़्यादा है। देखो इंडियन ब्रांड हो या फिर चाइनीज ब्रांड, phone यानी कि प्रोडक्ट अच्छा है या फिर नहीं वो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। I know आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल लगा, क्योंकि बाकी सारे लोग तो भाई सिर्फ ये बोलेंगे देखो ये है या फिर वो है, इसमें तो डिस्प्ले बहुत ही बढ़िया है, 6.78 इंचेस की 580 नीट्स है ब्राइटनेस, तो भाई वो सब बकवास है, ठीक है। इन रियलिटी ये वाला स्मार्टफोन यस गाइस आप ले सकते हो। I hope आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल लगा। अगर लगा ना तो एक लाइक जरूर कर देना। देखो लाइक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हेल्पफुल लगा और आपको लगा कि नहीं आपको समझ में आ चुका है तो क्यों लाइक नहीं करोगे, क्यों सब्सक्राइब भी कर दो, क्योंकि आपके सामने ये चैनल आएगा ही आएगा डेफिनेटली गाइस। और मैं मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के बाय एंड टेक केयर।